देखे जब पिछला एक महीन आप लोगों ने देखा किस तरीके से बीता है और मैं एक तरीके से भारती जंदा पाटी का धन्यवाद करता हूँ कि जो टिकेट उन्होंने किसी और को परदान किया जो पहले एक छेतर छोड़ के आए पर दूसरा छेतर छोड़ के भागे आज तीसरे में आ गया है शायद ये भी छोड़ देंगे और वो 20 दिन का जो मुझे समय मिला तो उसमें ने अंकलन किया कि किस तरीकी की राजनीती हो रह रहे हैं अगर आप सबके भाशवर उठागे देख लिए चाए पक्ष हो चाए विपक्ष आज विपक्ष में अधरणी अखलेश अदव जी हैं आप वो जब बात करते हैं मंच पर देखिए किस बारे में बात करते हैं वो बात करते हैं महिलाओं की सुरक्षा की वो बात कर किसान हो की युवा हो की लैप टॉप की टैबलेट की और दूसरे पक्से देखिए क्या बाते हो रही है तो अब भी सोचने वाली बात है कि आज एक युवा होने के साथ-साथ हमको यह लगता है कि जो आदमी प्रोग्रेसिव बातें करें इस प्रदेश को आगे ले जाने का प्रयास करें कम सकम मुझे उसके साथ खड़ा होना चाहिए तो जैसे मैंने का मुझे समय मिला मैंने सबके साथ जो मेरी टीम के लोग थे चिंतन किया काफी समय और उसके बाद निर्णे लिया मैं अधरणी अखलेश जी का धन्यवाद भी करता हूं कि आज अपनी लोग सव मैं एक पक्ष में था जैसा मैंने आप से का मुझे समय मिला मैंने दिखा किस तरीकी की राजनीती क्या भाषवडबाजी हो रही है गर्मी निकाल देंगे और टोपी की ऊपर बात हो रही है तो यह मुझे नहीं लगता इस तरीकी की राजनीती होनी चाहिए हम लोग पढ़ जहां डिविसिव पॉलिटिक्स हो कहीं किसी पी तरीके का विवाजन हो तो मुझे लगा ऐसे विक्ति के साथ हम सबको जितने भी युवा हैं उन सबको उनके पीछे खड़ा होना चाहिए वो पहले मुख्यमंत्री रह चुके हैं जो भी उन्होंने अपना घोशना पत्र द ही पूछते हैं किसको मिला किसको नहीं मिला ठीके मुझे लगता है राजनीती बहुत नकारात्मक हो रही ते और शायद उसका एक कारण था कारण यह था पांच वर्श आप राजनीती में थे आप पांच वर सत्ता में थे चौदा वर्श का आपका वनवास समाब्त हुआ भरती जंदा पाटी यहां आई थी उन्होंने किसी को मुक्यो मंतरी बनाया अब मुक्यो मंतरी जी कि मुख से जो शब्द निकल रहे हैं इस समय मुझे लगता है हताशा दिखाती है और जैसा मैंने कहां मैं एक प्रोग्रेसिव राजनीती में यकीन रखता हूं हम लोग भ दिखा ही देता है कि उत्तर प्रदेश का फ्यूचर उनके हाथों में सिक्योर रहेगा नहीं मैं अब लिस्ट बनाया अगर आप बनाना शुरू करिये तो उत्तर प्रदेश के जो अभी कोई चार्ज बनाएगा अंदुराक ठाकुर जी वो शायद करांतिकारी तो नहीं थे उसके बाद राधना सिंग जी के बेटे चुनाव लड़ रहे हैं वो भी शायद करांतिकारी नहीं थे उसके बाद कल्यानार सिंग जी का पूरा परिवार फिर हमारे हैं मोहनलाल गंचले जाईए उनका परिवार उनके साले उनकी धरम पतनी फागु सिंग चोहान बिहार के बाते हैं भारते जिंदा पाटी की और मेरे खाल से उसी का इन सब चीजों का खामियाजान को भुखतना पड़ेगा देखिए जो मुझे जो जानकारी है चार ब्रहमन नेताओं ने टिक्ट मांगा था अपने पुत्रों पुत्रियों के लिए क्योंकि उनको लग रहा है कि 73 74 हम हो रहे हैं और भारते जिंदा पाटी में गुरूत है कि 75 के बाद नहीं होगा उसमें एक रीता बहुगना जोशी जी थी उसमें कल राध मिश्रा जी थे उसमें सत्यदे पचावरी जी थे और उसमें अहां रिदेना दिक्षित जी थे किसी को नहीं दिया तो अब यह त से क्योंकि बाकि सारे उनकों को टिक्ट कैसे मिल गया उनके बच्चों को फुत्रों को पोत्रों को एसे मिल गया तो यह प्रशन उनसे पूछ नहीं नहीं चाहिए Mexican में फिर से आवार व्यक्त करता हूं मुझे टिकेट नहीं देने के लिए मैंने उस श्ट्र में 13 वर्ज कर किया मुझे भरती जंता पार्टी की जरुवत नहीं उस शेतर में चुनाओ लड़ने के लिए और क्यूंकि उस समय मुझसे कही लोगों ने पुछा कि आप ने उस समय जाकर कि क्यूं नहीं चुनाओ लड़ा तो मुझे ऐसा लगा कि मेरा एक commitment था जिस पार्टी में मैं उस सम पाएगा मुझे प्रोग्रेसिव पॉलिक्स के साथ जोड़ना है और मैं बहुत प्रसंद्न हूँ आज यहां मैं हूँ क्या दिक्कत हो कि आज भी वह पार्टी का ही कारे कर रही है में बेखासे त्रिपुराया गई है परसों नरसों बिशाद इंदोर गई थी उन्होंने प्रियाग राज में लड़ाया वह यहां रहती नहीं और तो और जैसे में जनतंत्र है क्यों सिंध्या परिवार पहले नहीं था आज जैसे आपने का यादव परिवार नहीं है तो ऐसे नहीं होता है हर आदमी के अपनी इच्छा होती है और लोगतंत्र है कोई जाए सिंध आजनकारी नीती कहीं दिखाएंगी देती मुझे सिर्फ पॉलिटिक्स में ये दिखता है कि आने वाला भविश्य चाहे मैंने का महिलाओं का किसानों का युवाओं का सबका मुझे उजवल लग रहा है उसी कारण वर्ष आज मैं समाजवादी पार्टी में संबले थूँ औ हम लोग तो अभी शुरुवाती कर रहे हैं मैं कारेकरता रहा हूं 12-13 वर्ष में नेक्षेत्र में काम किया लेकिन उन्हें इलेक्टारिक पॉलिटिक्स बहुत करी है नहीं ऐसा नहीं कि किसी भी मां मेटे का तो रिष्टा हो गई न हम लोग कोई दुश्मन तो नहीं है औ कुम्मत मांगो जिस आदमी को मैंने चुनाओ हरवाया था सुरेश तिवारी को उनको टिकेट दे दिया उसके बाद 2022 में बोला मेहनत करो अब फिर एक आदमी ढई वर्ष लगाता है कहीं मेहनत करता है उसके बाद आप कहते हो कि अब बारह के बजाए 24 हो गए तुमारे लि को ला इनसे आपको यह प्रशने पूछना चाहिए उनकी परिभाशा क्या है वह आपको खुद पूछनी पड़ेगी क्यों मैं आज तक उस परिभाशा को नहीं समझ पाया कि मेरे लिए परिवारबाद अलग क्यों और बाकियों कि उनके सज्जनों के हमने नाम लियों के न यह मानत मैं डिफाइन नहीं करता हूं वह परिभाशित कैसे करते हैं मेरे खल से अगली बार जवाब किसी से बात करें लेकिन मैं आज लिबरेटिड महसूस कर रहा हूं मुझे बहुत अच्छा लग रहा है जो उन्होंने मेरे साथ वेवार किया और जैसे आपने मेरी मा का सवाल पूछा देखिए वो भी स्वतंतर हैं मैं इस इसे बोला की नोमिन तारिक का समय निकल गया, चार तारिक का नॉमिनेशन का, मुझे समय मिला, मैंने वो 20 दिन, जैसे मैंने का आज सब लोग बैठे हुए, हम लोगों ने आपस में चिंतन किया कि क्या करना चाहिए, फिर मैं पुना आप धुराता हूँ कि जिस तरीकी की राजनीती हम लोग कि वो किस तरीके के उन्होंने शब्दों का प्रयोग के वो वीडियो और आडियो आज वाइरल है, ब्रामणों को ले करके, जिनका शब्द में आपके सामने नहीं ले सकता है, क्योंकि वो शब्द आप बोल नहीं सकते हैं, वो लोग में बैंड है, तो इस तरीके के पहर्ती दंती अर्वाज को अंदर प्रभू प्रोजेक्ट केसे ईव सकते छुप संदर प्रतिमा लगाई सवाय आच आएक महान मंतरी वहां लड़ भी आते हैं नत्मस्तकोंने आप कहने लगात आप अस्तान समय भगवाण वह chang देखते हैं अपने देखिए मेरा जो विचार धारा थी जब मैंने बोला कि जिमने यह तैय कर लिया था अपने मन में तो मैं जो कर पाया पार्टी के लिए समाजवादी के लिए वह मैंने करा जरूरी नहीं कि आप हर बार फ्रंट पर यहां हैं हम लोग जैसे आप में भी होते हैं आप मेहनत करी हैं आप कोर्रिस्पोंडेंट शायद कोई और उसको नीज को पढ़ेगा तो मैंने मेहनत अपने बिहाइंड सीन्स जो कर सकता था करी अधर्णी अख्लेशी का पास समय नहीं था जब उन्होंने मुझे बोला कि नहीं मैं मर रहा है किसी भी आप रैली में देख लिए उस हुजूम में जो उत्सा है और युवा जो आ रहा है देखिए युवा ही एक